हेलो एंड welcome दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे इस चैनल में। आज के इस वीडियो में मैं आपको Samsung M thirty one S और Mi note nine pro के कुछ कंपैरिजन करके बताने वाला हूँ। तो चलिए ज़्यादा देरी ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। तो हम सबसे पहले मोबाइल की इंटरनल और एक्सटर्नल के बारे में बात करेंगे। तो सैमसंग में तीन वेरिएंट के मोबाइल आते हैं, जिसमें पहला वेरिएंट चौंसठ जी बी इंटरनल और छः जी बी रैम के साथ आता है, जिसकी प्राइस सत्रह हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये रखी गई है। वहीं हम दूसरे वेरिएंट की बात करें तो यह एक सौ अट्ठाईस जी बी इंटरनल और छः जी बी रैम के साथ आता है। इसकी प्राइस अठारह हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये रखी गई है। वहीं इसके तीसरे वेरिएंट की बात करते हैं तो यह एक सौ अट्ठाईस जी बी इंटरनल और आठ जी बी रैम के साथ आता है। इसकी प्राइस बीस हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये रखी गई है। वहीं वहीं हम Mi note nine pro के मोबाइल के बारे में बात करते हैं तो वहीं इसमें भी तीन वेरिएंट आते हैं, जिसमें पहला वेरिएंट चौंसठ जी बी इंटरनल और छः जी बी रैम के साथ आता है, जिसकी प्राइस सोलह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये रखी गई है। वहीं हम दूसरे नंबर के वेरिएंट की बात करते हैं तो इसमें आपको एक सौ अट्ठाईस जी बी की इंटरनल और छः जी बी की रैम देखने को मिलेगी, जिसकी प्राइस अठारह हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये रखी गई है। वहीं हम इसके तीसरे वेरिएंट की बात करते हैं तो यह एक सौ अट्ठाईस जी बी इंटरनल और आठ जी बी रैम के साथ आता है और इसकी प्राइस उन्नीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये रखी गई है। बात करते हैं कैमरा कंपेयर की, तो वहीं सैमसंग के मोबाइल में क्वाड कोर कैमरा दिया गया है, जो कि चौंसठ मेगापिक्सल का और आठ मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, पाँच मेगापिक्सल का डेप्थ कैमरा, पाँच मेगापिक्सल का मैक्रो कैमरा दिया गया है। वहीं हम बात करते हैं एम आई के मोबाइल की, तो इसमें भी क्वाड कोर कैमरे दिए गए हैं, जिसमें अड़तालीस मेगापिक्सल का कैमरा और आठ मेगापिक्सल का कैमरा अल्ट्रा वाइड, दो मेगापिक्सल का कैमरा डेप्थ कैमरा और दो मेगापिक्सल का मैक्रो कैमरा दिया गया है। यही हम बात करें तो यहाँ पर भी सैमसंग का मोबाइल आगे निकलता हुआ नज़र आ रहा है। बात करते हैं डिस्प्ले क्वालिटी की, तो एम आई के मोबाइल में I P S display दी गई है, वहीं सैमसंग के मोबाइल में सुपर एमोलेड डिस्प्ले दी गई है। यहाँ पर भी सैमसंग का मोबाइल आगे निकलता हुआ नज़र आ रहा है। अगर हम बात करते हैं स्क्रीन साइज़ की, तो एम आई के मोबाइल का स्क्रीन साइज़ 6.67 इंच दिया गया है और सैमसंग के मोबाइल का स्क्रीन साइज़ 6.4 इंच दिया गया है। यहाँ पर एम आई का मोबाइल थोड़ा बड़ा दिया गया है और आगे निकलता हुआ नज़र आ रहा है। अगर हम बैटरी की बात करते हैं तो एम आई के मोबाइल की बैटरी पाँच हज़ार बीस एम एच की दी गई है, वहीं सैमसंग के मोबाइल में छः हज़ार एम एच की बैटरी दी गई है। यहाँ पर सैमसंग का मोबाइल कुछ आगे निकलता हुआ नज़र आ रहा है। अगर हम वेट की बात करें तो एम आई के मोबाइल का वेट 210 ग्राम दिया गया है, और वहीं सैमसंग के मोबाइल का वेट एक सौ इक्यानवे ग्राम दिया गया है। वहीं सैमसंग का वेट लाइट है थोड़ा कंपैरिजन टू एम आई मोबाइल के। वहीं हम हैंड फ्री जैक की बात करते हैं तो एम आई के मोबाइल का hand free jack three point five M M का दिया गया है। और वहीं सैमसंग के हैंड फ्री जैक की बात करें तो इसमें भी three point five M M का ही जैक दिया गया है। बात करते हैं चार्जिंग पोर्ट की तो एम आई के मोबाइल में चार्जिंग पोर्ट सी टाइप का दिया गया है। वहीं सैमसंग के मोबाइल में भी चार्जिंग पोर्ट सी टाइप का ही दिया गया है। अगर हम बात करते हैं यू आई की तो एम आई के मोबाइल में एम आई यू आई पर काम करता है, जो टेन वर्जन पर काम करता है। वहीं सैमसंग की बात करें तो यह one U I two point zero पर काम करता है, जो कि टेन वर्जन पर ही काम करता है। दोनों के फीचर्स टेन पर ही काम करते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको M I note nine pro और Samsung M thirty one S का कंपैरिजन पसंद आया होगा। यदि पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब एंड वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए।